हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class 10 chapter co-ordinate geometry का MCQ, जो कि मैंने RD Sharma से लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन में हमें दिया है if A 5 3 B 11 -5 and P 12 y are vertices of right angle triangle, right angle at P, then y equal to. तो यहाँ पर हमें तीन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स गिवन है, जिसमें कि जो तीसरा पॉइंट है P, उसमें जो दूसरा कोऑर्डिनेट y जो है वो मिस है। यहाँ पर हमें y की वैल्यू निकालनी है। और यहाँ पर हमें ये भी बताया कि ये जो vertices हैं एक right angled triangle के ये जो तीनों पॉइंट हैं और जो कि P पर राइट एंगल्ड है। तो सबसे पहले मैं फिगर बना के दिखाता हूँ आपको कि इस तरह से कह रहे हैं कि ये एक right angled triangle है और यहाँ पर P पे ये राइट है, राइट एंगल है, यहाँ पे 90 डिग्री है P पे, और A point मैं ऊपर ले लेता हूँ और B मैं नीचे ले लेता हूँ। जो A point है इसके कोऑर्डिनेट हैं यहाँ 5 3, जो B है उसके हैं 11 -5, और जो P है उसके हैं यहाँ पर 12 और Y। तो हमें Y की वैल्यू निकालनी है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पहले मुझे यहाँ पर जो भी यहाँ पर साइड्स है ना ट्रायंगल की, तीनों निकालनी पड़ेंगी। यानी कि दूसरे शब्दों में बोलूँ कि AP का डिस्टेंस, PB का डिस्टेंस और AB का डिस्टेंस, ये हमें निकालना पड़ेगा यहाँ पर। और फिर उसके बाद मैं यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम को लगाऊंगा और उससे मैं आंसर को निकालूंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ ले लेता हूँ कि मेरा जो पॉइंट A है जो कि है 5 3, और दूसरा पॉइंट मेरा है P जो कि है 12 y। इसके कोऑर्डिनेट्स मैंने लिख लिए हैं दोनों पॉइंट्स के। तो मैं इनके बीच में डिस्टेंस निकाला, तो जैसे मुझे यहाँ पर पहले मैं AP का डिस्टेंस निकालता हूँ, तो फॉर्मूला आपको मालूम ही है कि जो होता है x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर, ये डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारा x1 ये रहा, y1 ये रहा, x2 ये रहा, y2 ये रहा। तो इसको हम अप्लाई कर लेते हैं। x2 जो है वो हमारा यहाँ पर क्या है 12 माइनस x1 क्या है हमारा यहाँ 5, इसका होल स्क्वायर प्लस यहाँ पर y2 देखें तो y2 है हमारा यहाँ पर तो y ही है और y1 जो है वो 3 है। अब यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं इसको। तो 12 में से 5 गए, यहाँ 7 का स्क्वायर प्लस यहाँ पर y minus 3, इसका ऐसे ही लिखा जाएगा। यहाँ पर हम आइडेंटिटी यूज करेंगे, तो अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। 7 का स्क्वायर हो गया यहाँ 49। अब यहाँ पर आइडेंटिटी a minus B का होल स्क्वायर जो कि होती है a की 2 माइनस 2ab plus b की 2, इसका यूज़ कर लेंगे। तो यानी कि y का स्क्वायर और यहाँ पर 2ab करेंगे तो 2 3 6, 6y हो जाएगा यहाँ पर, और प्लस b की 2 मतलब 3 का स्क्वायर यानी कि 9। इसको हम और आगे इस तरह से लिख लेंगे, पहले y का स्क्वायर माइनस 6y, अब ये प्लस 9 और 49 ये दोनों जो है ऐड हो जाएंगे क्योंकि दोनों प्लस के हैं, न्यूमेरिकल हैं, तो ऐड होकर आ जाएगा यहाँ पर 58, 49 प्लस 9। तो इस तरह से ये AP जो है उसका डिस्टेंस मेरे पास आ गया, यानी कि जो AP side है, दूसरे शब्दों में ये भी कह सकता हूँ कि AP side मुझे पता चल गई है जो कि रूट में है y square minus 6y plus 58। अब इस तरह से मैं दोबारा से अब निकालता हूँ AB का डिस्टेंस क्या होगा यहाँ पर, और A के कोऑर्डिनेट्स लिख लेता हूँ। A के कोऑर्डिनेट्स हैं 5 और 3, और B के लिख लेता हूँ, B के हैं 11 और -5, ये कोऑर्डिनेट्स हैं। जैसे मैंने ये निकाला है डिस्टेंस उसी तरह से निकालूंगा मैं। तो मैं दोबारा से इसको फॉर्मूले को लिख लेता हूँ कि यहाँ पर AB निकालने के लिए मुझे क्या करना होगा, x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर x2 जो है 11 है, 11 माइनस x1 मेरा 5 है इसका स्क्वायर प्लस y2 मेरा यहाँ पर -5 है और y1 यहाँ पर 3 है। अब देखिए यहाँ पर हो गया 11 में से 5 का 6 का स्क्वायर प्लस यहाँ हो गया -8 का स्क्वायर, माइनस माइनस प्लस 5 और 3 8, निशान बड़ी संख्या का। यहाँ पर देखें तो 6 6 जा 36, यहाँ 8 8 जा 64। तो इस तरह से दोनों को ऐड करके आ जाता है यहाँ पर 100। तो रूट 100 जो है यहाँ लिख लेंगे कि AB का डिस्टेंस निकाल रहे हैं हम, यहाँ पर सब मेंशन करना होगा। तो ये आ जाता है हमारे पास रूट 100 जो है वो 10 के इक्वल होता है। तो it means AB जो है वो हमें पता चल चुकी है कि वो 10 है। देखिए मैं दोबारा से बनाता हूँ आपके लिए ट्रायंगल, ये इस तरह से था ये। तो ये जो है हाइपोटेनस होती है, ये बेस होता है और ये हाइट होती है। तो पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार क्या होता है कि जो हाइपोटेनस का स्क्वायर होता है वो बेस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर, या हाइट पहले लिखो या बेस पहले लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये पाइथागोरस थ्योरम होती है कि हाइपोटेनस का square base square plus height square के बराबर होता है। तो इसी चीज़ का हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो हाइपोटेनस जो है वो हमारा क्या है यहाँ AB, यानी कि AB का स्क्वायर। बेस क्या है हमारा PB, PB का स्क्वायर, हाइट है हमारा AP, यानी कि AP का स्क्वायर। तो अब यहाँ देखें तो AB हम निकाल चुके हैं जो कि 10 है, और PB अभी मैंने निकाल लिया है, AP भी निकाल चुके हैं। देखिए यहाँ पर AP जो है वो ये आ रहा है रूट में y square minus 6y plus 58 root में। अब इसका मतलब यहाँ पे हमें निकालनी है PB, तो मैं पहले PB निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं पाइथागोरस थ्योरम को अप्लाई करूँगा। तो B के कोऑर्डिनेट्स लिख लेता हूँ मैं यहाँ पर, जो कि है 11 -5, और P के कोऑर्डिनेट्स जो कि है 12 और y। तो मैं यहाँ BP का डिस्टेंस निकाल लेता हूँ पहले, x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। देखिए यहाँ पर x2 यानी कि ये हो जाएगा 12, ये रहेगा x2, 12 minus 11 इसका होल स्क्वायर प्लस y2, यहाँ y है, y minus, फिर ये माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा, तो मैं डायरेक्टली इसको यहाँ पर प्लस लिख सकता हूँ। अब यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो यहाँ हो गया 1 का स्क्वायर, ये हो जाएगा a square plus 2ab में 2 5 जा 10, 10y plus b का स्क्वायर मतलब 5 का स्क्वायर हुआ 25। यहाँ और इसको लिख लेते हैं कि 1 का स्क्वायर तो 1 होगा, 1 इस 25 में ऐड हो जाएगा, तो यहाँ बनेगा y square plus 10y plus 26। तो इस तरह से मुझे यहाँ पता चल गया BP का जो है डिस्टेंस वो क्या होगा यहाँ पर। अब हम पाइथागोरस थ्योरम को ईजिली अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि हमें जो है तीनों साइड्स मालूम है। तो मैं लिख लेता हूँ कि यहाँ AB का स्क्वायर जो है वो इक्वल होगा PB का स्क्वायर प्लस AP का स्क्वायर। अब यहाँ पर हम अप्लाई कर देंगे, लिख लेंगे बाय पाइथागोरस थ्योरम। तो AB जो है ये हमने निकाला था, देखिए यहाँ पर जो कि 10 था, ये देखिए ये निकाला था ना हमने, ये रहा, ये 10 है। AB यहाँ 10 यूज करेंगे, AP ये यूज करेंगे हम, ठीक है, और BP मैंने अभी यहाँ निकाला है, तो पहले लिख लेता हूँ यहाँ कि ये 10 का स्क्वायर हो गया, और PB जो है वो ये लिखा हुआ है, ये मैं लिख लेता हूँ y का स्क्वायर प्लस 10y plus 26 इसका स्क्वायर, फिर प्लस AP। AP देखिए यहाँ पर AP मैंने यहाँ निकाला था, ये रहा, ये वाला, तो इसको हम लिख लेते हैं y square minus 6y plus 58। तो रूट में आएगा यहाँ पर y square minus 6y plus 58 इसका स्क्वायर। इस तरीके से हम इसे लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा 10 का स्क्वायर 100। अब इस स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा, इधर इस स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा। अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए रूट के अंदर अगर a given होता है तो इसका मतलब क्या होता है, हम इस तरह से लिख सकते हैं a की पावर 1/2। अब जब इसकी पूरे की पावर 1/2 बनेगी तो बाहर जो 2 है उस 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, और वो एक्सपोनेंट के लॉ के अकॉर्डिंग होता है कि x की पावर m हो बाहर n हो तो हम उसको मल्टीप्लाई करा देते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये स्क्वायर से ये रूट हो जाएगा कैंसिल। अब हमारे पास जो बचेगा तो स्क्वायर भी है, ये वाई स्क्वायर और ये वाई स्क्वायर हो गया 2y square, और ये 10y plus का है 6y minus का है, तो प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस 4y। और इधर हम देखें तो यहाँ 26 जो है वो प्लस का है, 58 भी प्लस का है, तो ये ऐड होकर बन जाएंगे 84। अब यहाँ पर हम इस पूरी इक्वेशन को जो है वो 2 से डिवाइड करा लेते हैं ताकि और रिड्यूस हो जाए। तो 2 से इसको डिवाइड कराएंगे तो आ जाएगा 50, 2 को इससे डिवाइड करेंगे तो वाई स्क्वायर, 2 को इससे डिवाइड करेंगे तो 2y, और 2 को इससे डिवाइड कराएंगे तो 42, इस तरीके से। अब हम यहाँ पर ये 50 जो है इधर ले आते हैं, यहाँ 0 रह गया, तो y square plus 2y plus 42 minus 50, तो y square plus 2y। अब यहाँ पर इसको आपस में लेस करते तो आ जाता है माइनस का 8। अब देखिए हमें यहाँ दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करने पर माइनस का 8 आना चाहिए, स्प्लिटिंग मेथड लगा रहे हैं हम यहाँ, और प्लस माइनस करने पर 2 चाहिए। तो मैंने नंबर चूज करे हुए हैं 4 और -2। तो 4 को जब -2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो -8 मिल जाएगा, 4 में से 2 लेस करेंगे तो 2 मिल जाएगा। तो इसी तरीके से हम यहाँ इसको लिख सकते हैं कि y square plus 4y minus 2y minus 8। यहाँ दोनों में से देखें तो y common आ गया, तो y plus 4 बचा यहाँ। इन दोनों में से देखें तो -2 कॉमन आ गया, 2y minus 2y minus 8 में से 2 कॉमन आ गया, बचा y फिर प्लस और यहाँ पर 4। तो यहाँ पर 2 को y से मल्टीप्लाई करेंगे तो -2y, -2 को 4 से करेंगे तो -8। इसी तरह से y को y से करेंगे y square, y को 4 से करेंगे तो माइनस प्लस 4y, यहाँ 0 है। अब इस पूरे में से देखें तो यहाँ पर y plus 4 जो है वो मुझे कॉमन मिल जाता है, और इधर से बचा y minus 2, 0 के इक्वल। अब यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि जो y plus 4 है वो 0 के इक्वल है, तो y की वैल्यू क्या आ गई -4। दूसरी तरफ देखें तो y minus 2 जो है वो भी 0 के इक्वल है, तो y की वैल्यू क्या आ गई 2। तो ऑप्शन में देखें तो पॉजिटिव 2 और 4 जो है वो माइनस का, इसमें ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। तो इसी तरह के बहुत सारे MCQ जो कि RD Sharma से रिलेटेड हैं मैंने अपलोडेड किए हुए हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।